हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। आज मैं आपको ये नगेट्स बता रही हूँ, वो भी बचे हुए कुछ सामान से। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। अभी तक मैंने आपसे कई प्रकार की वीडियो शेयर किए हैं नगेट्स बनाने की। आज मैं आपको बिल्कुल ही अलग तरीके से बहुत ज़्यादा मज़ेदार ये नगेट्स बता रही हूँ, जिनको बनाना बहुत ज़्यादा आसान है, सब्जियों से भरपूर है, बहुत ही मज़ेदार, कह सकते हैं मज़ा ही आ जाएगा। तो चलिए फिर इनको झटपट से बनाते हैं। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल भी ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते हैं। ये देखिए, इसको बनाने के लिए मैं ये चावल ले रही हूँ। मेरे यहाँ सुबह के चावल बच गए थे तो मैं ये शाम की चाय के साथ ये नगेट्स बना रही हूँ। इसके साथ ये देखिए मैंने सारी चीज़ें ली हैं, तो टमाटर, प्याज, शिमला मिर्च और ये देखिए ये मैंने जो सोयाबीन की बड़ी रहती ना, उनको मैंने फुलाकर और कट करके लिया है। इनका बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। अगर आपके पास हो तो आप ज़रूर ऐड करें। इसके बाद ही ऊपर से मैंने फ्रोज़न मटर इसमें ऐड कर दी है। ये मैंने खुद ही घर पर ही बनाकर तैयार की थी, इसका भी वीडियो मैं आपसे शेयर कर चुकी हूँ। अब इसके बाद ही तो देखकर तो आपको पता चल ही गया होगा कितना ज़्यादा ये मज़ेदार नाश्ता बनकर तैयार होने वाला है। मेरे पास उबला आलू नहीं रखा था तो आलू और गोभी की सब्ज़ी रखी हुई थी, तो मैं इसमें वही ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास उबला हुआ आलू हो तो आप वो ज़रूर ऐड कर दें। तो ये सब्ज़ी भी सुबह की बची हुई थी, दाल ख़त्म हो चुकी थी, चावल और सब्जियाँ कुछ बच गई थी, इसीलिए मैं इनका ही नाश्ता बनाकर तैयार कर रही हूँ। थोड़ा सा मैंने इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर दिया है, क्योंकि इसमें मैंने जो सब्जी ऐड की है उसमें भी नमक था, तो इस बात का आप ज़रूर ध्यान दें। इसके बाद ही मैं ये चटनी ऐड कर रही हूँ। तो चटनी लहसुन और लाल मिर्च वाली जो चटनी रहती ना, वही मैंने इसमें ऐड कर दी है। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसमें हरी धनिया, हरी मिर्च की चटनी भी ऐड कर सकते हैं, या फिर आपके पास टमाटर की चटनी हो, कोई सी भी रखी हो आप वो ज़रूर ऐड कर दें, बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। इसके बाद ही एक बड़ा ही चम्मच मैंने इसमें पाव भाजी मसाला लिया, चिली फ्लेक्स ली, सभी को अच्छे से मिक्स कर दूंगी। तो चिली फ्लेक्स ही आप इसमें ऐड करें, इससे बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। इसके बाद ही बाइंडिंग के लिए मैं इसमें बेसन ऐड कर रही हूँ। तो दो बड़ा ही चम्मच मैं इसमें बेसन ऐड कर रही हूँ, क्योंकि मैं इसको फ्राई कर रही हूँ। अगर आप सेलो फ्राई करें तो इसमें बेसन की क्वांटिटी कम ऐड कर सकते हैं। बस सभी को अच्छे से मिक्स करें, इसका एक डो बनाकर आपको तैयार करना है। आपको पता है बारिश का मौसम शुरू हो चुका है, तो मेरी बेटी का कुछ अच्छा चटपटा खाने का मन था, तो मैंने सोचा चलिए रखे हुए चावल का भी यूज़ हो जाएगा और मेरे बच्चों को कुछ अच्छा खाने के लिए भी मिल जाएगा। अब ये देखिए जैसे ही डो तैयार हो चुका था, मैंने दोनों हाथों में ही तेल लगा लिया है। एक साइड मैंने कढ़ाई भी रख दी है, उसमें तेल डाल दिया है गर्म होने के लिए। अब ये देखिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, इस तरह से थोड़ा सा डो लें और इसको रोल करते जाएं। तो ये देखिए मैं इस तरह से रोल बनाकर दिखा रही हूँ आपको। इसी तरह से ही पतला आपको रोल बनाकर तैयार करना है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं, इसी तरह से ही आपको ये और बस कुछ नहीं करना है, चाकू में भी आप थोड़ा सा तेल लगा लें, इसके बाद ही इसको ईजिली कट करते जाएँ। तो मैं थोड़ा सा स्क्वायर शेप करती जा रही हूँ जिससे ईजिली कट होता है, होते जाएँगे। आपको थोड़ा सा हो सकता है मुश्किल भी पड़ सकती है क्योंकि इसमें जो मैंने न्यूटेला ऐड की हैं उनसे टेस्ट तो बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा, लेकिन कट करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। तो आप इस इस तरह से कट करते जाएँ बस। अब ये देखिए, थोड़ा सा अगर आपको लगे कि शेप थोड़ा सा गड़बड़ हो चुका है तो कोई बात नहीं, जैसे ही
आप कट करें इनको एक सा शेप में करते जाएँ। ये देखिए बिल्कुल ही परफेक्ट हो चुका है। अब मैं ऊपर से इसमें ब्रेड क्रम लगा रही हूँ। ब्रेड क्रम्स मैं लगा रही हूँ, आप चाहें तो कॉर्नफ्लेक्स भी ग्राइंड करके वो भी लगा सकते हैं। ऊपर से आप कुछ भी इस पर कोट कर सकते हैं। ये देखने में भी ज़्यादा अच्छे लगेंगे और तेल भी इनमें बिल्कुल भी फिल नहीं होगा। तो ये देखिए इस तरह से ब्रेड क्रम्स मैंने लगा दिए हैं। आप चाहें तो डबल कोट भी कर सकते हैं। मैंने ये देखिए कढ़ाई रख दी थी, तेल गरम अच्छा खासा हो चुका है। तो इसी तरह से ही गरम गरम तेल में इनको डालते जाना है और अच्छा खासा गोल्डन होने तक यानी कि क्रिस्पी होने तक इनको फ्राई करना है।
तो धीरे धीरे करके मैं इनको डालती जा रही हूँ, इसी तरह से ही आपको डालते जाना है और गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई पर इनको सेक कर तैयार करना है। आपको ध्यान रखना है तेल अच्छा ही गर्म रखना है, नहीं तो इनमें तेल भर जाएगा। तो इसीलिए अच्छा खासा तेल गर्म रहे। और ये देखिए अच्छे खासे ये नगेट्स बनने ही वाले हैं। तो देखा आपने, बचे हुए चावल के आप नगेट्स भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। किसी को यकीन ही नहीं आएगा कि ये आपने बचे हुए कुछ सामान का यूज करके मतलब इनको बनाकर तैयार किया है। तो सब्जी और चावल मेरे यूज हो चुके हैं, बहुत ज़्यादा ये टेस्टी बने थे। इनको आप चाय के साथ,
सॉस या चटनी किसी के साथ भी सर्व कर सकती हैं। ये देखिए कितनी क्रिस्पी बने हैं। तो देखकर तो आपको पता चल ही गया होगा, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार ये नगेट्स बन के तैयार हुए हैं। बारिश के मौसम में जब इस तरह से कुछ अच्छा चटपटा मिल जाए तो मज़ा ही अलग होता है। तो मैं तो बना चुकी हूँ, आप भी इनको ज़रूर ट्राई करें, फिर कमेंट करके जो बताएँ कि आपको ये कैसे लगी। आपको देखकर तो पता चल ही गया होगा कितने ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं और जितने ज़्यादा देखने में अच्छे लग रहे हैं, यकीन मानिए खाने में तो मज़ा ही आ जाएगा। तो वो कोई सजेशन हो तो ज़रूर दें और इस तरह से ये नगेट्स ज़रूर ट्राई करें। Thank you.